नमस्कार आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंग के साथ दोस्तो बहुत ही एहम मुद्धों पे चर्चा करनी है हमें हर वेक्ति ये चोस्ता है ये चाहता है कि जहां वो रहता है जिसी भी छेतर में रहता है नाकपूर की बात करें नाकपूर में सदर एक कमर्सिटियल छेतर ह ये बहुत भी वह वाला छेतर है और बहुत महंगा जगे हैं जो भी नाकपूर को जानते हैं नाकपूर के बारे में जानते हैं, वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि सदर एक बहुत ही ज्यादा कमर्शियल और ज्यादा भीर भार वाली छेतर है और महेंगा भी बहुत है यहाँ पर तुली इंटर नेशनल एक होटल है, उस होटल के सामने एक पेटरॉल पंप है, पेटरॉल पंप के बाजू में एक शोरूम खुल रहा है जिसका नाम है गेसंस, गेसंस के मालिक राहू लगरवाल है अब गेसंस ने इस प्रोपर्टी को CNI Church of North India, CNI NDTA नाकपूर की एक संस्था है, उससे लीज पे लिया, सबसे पहली बात, लीज पे लिया ठीक है, लीज पे इसे 29 साल के लिए दिया गया था, लेकिन बाद में फिर क्या समझा पता नहीं, उस समझने के बाद में फिर इस ली 3500 स्क्वार फिट के आसपास में है, टोटल, 32 से 3500 मान लेते हैं, लेकिन पेपर पे 1900 ही लिखा गया, यानि कि 15-16 स्क्वार फिट हो सकता है कि अतिक्रमन का होगा, वो भी कमर्सियल छेत्र, छीक है, अब आप सोचिए कि लगबग 3500 स्क्वार फिट ये जगह, इसका लीज हुआ होगा, लीज एग्रिमेंट भी अगर करते हैं, तो फिर ये कितना डिपॉजिट होना चाहिए, आप कल्पना कर सकते हैं, सिर्फ इन्होंने, राहू लगरवाल ने, गेसंस वालोंने, NDTO को सिर्फ 28 लाग का डिपॉजिट किया है, वहीं जहां पिए शोरूम है, स्क्वार फिट की शॉप का डिपॉजिट 15 लाग रुपए है, अब आप सोचिए कि सिर्फ 150 स्क्वार फिट की लैंड वो दुकान है, उसकी डिपॉजिट 15 लाग है, और जहां पे 3000 से ज्यादा स्क्वार फिट की जमीन है, उसका डिपॉजिट कितना होता है, तो सिर्फ 28 यानि कि ये ये 150 स्क्वार फिट का 22 गुना ज्यादा होता है लगबग, चारे 3000 स्क्वार फिट और उसका डिपॉजिट वहां 15 लाग है, और यहां सिर्फ 28 लाग है, अगर इसके हिसाब से देखा जाए, ये 15 लाग जो डिपॉजिट गया, 150 स्क्वार फिट वाले ने, उसक सोचिए कि इतना बरा फर्क कैसे हो सकता है, हिंदुस्तान में कई बार देखा गया है, कि धर्म के नाम पे कई बार पैसे का लेन देन देखने को हमें मिलते आया है, अब यहां सारे 3 करोर होना चाहिए और 28 लाग में settlement कैसे हुआ, इसके पीछे क्या कारान हो सकती है, ये बतलाब के बाद में एंट्री होगे गयसन्स वालों की यानिकि राहूल अगर्वाल की और राहूल अगर्वाल ने ये जमीन लिया और हो लोगरवाल को यानि कि एक वेपारी है वो गेसंस वाले और गेसंस ने ये जमीन सस्ते में ले लिए और इसका किराया इसका किराया सिर्फ एक लाक रुपे महिना है जानी कि इससे पहले में जो जिकर किया 150 स्क्वार फिट की जो दुकान है अम उसकी 15,000 रुपे अब ये लगभाग पूरा गिनेंगे आप तो सारे 3000 स्क्वार फिट का असपास आपको मिलेगा अब उसमें इसका किराया कितना होना चाहिए कितने लाक होना चाहिए या अंदाजा लगा दिजिए क्योंकि लगभाग 22 गुना ज्यादा है तो किराया भी दगभ रुपय प्रति महिना यानी कि इस छेतर में अगर इसको हम डिवाइड कर दे जिये सारी 3000 स्क्वार फिट और से भरष्टा चैर के बू आ रही है क्या एक बड़ा सवाल है क्या सभी ने अपने धर्म के प्रती कितना जागरूख है ये भी एक सोचने वाली बात है हम लोग blind trust करते हैं लेकिन blind trust के पीछे क्या इस प्रकार का जो खेल है उस पे कौन ध्यान देगा उस पे भी तो हमारा ही कर इस तरीके कि जो धर्म गुरू के जो यानि कि ndita जो है सीएग कि जमीन है इस तरह कि जो भी जमीने होती है अगर उसे लीज पर देना है तो पेपर में उसका विद्यापन निकाला जाता है उसके बाद इसमें जो जो सबसे higher जो रेट लगाते हैं कि हम बाई हमें इतनी ला आपन निकाल दिया जाए तो मुझे लगता है कि दो तीन करोर तो ऐसे ही हाइर मिल जाएंगे क्योंकि 28 लाख तो हाइर हो नहीं सकते इस छेतर में बिल्कुल नहीं हो सकते हैं कई सवाल हैं लेकिन कहीं न कहीं यह जो एग्रिमेंट हुआ है यह जो डॉकुमेंट समारे हाथ म आए है उसमें गेसंस के ओनर राहूल अकरवार और सी एन इडिटी एक जो संसिथा है उसके वीच कुछ तो भी एक भरस्टा चार की बूस ही आ रही है क्या यहां पर भरस्टा चार किया गया है क्या यहां पर पिछले एपिसोड में बातचीत भी कि थी फोन पे और आपको हमने बताया भी था ये बिशॉप कॉटन स्कूल की प्रिंसिपल भी है अधिक जानकारी लेकर हम जरूर लोटेंगे मामला थोरा सा पैंचीदा है धीरे-धीरे हम सारी चीजे आप तक लेकर आएंगे आप देखत रहें इन्बिस्यन न्यूज अपने दोस्त वीर सिंग के साथ जैंट